हलो फ्रेंड्स आजके इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारों की कैसे आप अपने Nokia C21 Plus Android वाइलफोन में आप जो है Adaptive Brightness Setting को Enable कैसे कर सकते हैं यानि की On कैसे कर सकते हैं और ये Adaptive Brightness Setting जो है Enable करने के बाद ये Setting कैसे काम करती है आजके इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाल हम तो चलिए आपर जो वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो आपको अपने वाइलफोन में Setting पेज open करना है ठीक है Setting पेज में आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको में आन हो जाएगा यानि कि आपकी adaptive brightness setting इनेबल हो जाएगी ठीक है अब यह adaptive brightness setting जो है इनेबल होने के बाद यह setting कैसे काम करती है यह मैं आपको समझा देता हूं यह जो आपके में जो brightness का जो यह pointer होता है लेवल होता है इसको आपको अपने हाथों से कम या जादा करने की जुरवत बिल्कुल भी नहीं है ठीक है क्योंकि आपने setting को on कर दिया है तो अब क्या होगा कि आपका mobile phone जो है इस brightness level को automatic कम या जादा करेगा तो यह कैसे करेगा कब करेगा और मैं आपको बता रहता हूं यह जो आपका mobile phone के चारों और कैसा environment होगा उसके हिसाब से यह setting काम करेगी कैसे जैसे ही आप अपने mobile phone को रोशनी में लेके जाएंगे ना तो आपके mobile phone की brightness जो है वो बढ़ जाएगी चाया वो bulk की रोशनी है चाया वो सूरज की रोशनी है जैसा environment होगा चारों और वैसा ही आपका brightness उतने ही बढ़ेगी ठीक है और जैसे ही आप अपने phone को setting page open करना है setting page में सबसे उपर आपको सर्च setting select करना है अब यहाँ पर आपको search बार में टाइप करना है adaptive brightness ठीक है तो यहाँ पर आपको नीचे यह option शो हो जाएगा adaptive brightness का select करना है इससे होता है आपका mobile phone आपको direct इस setting में लेकर आ जाता है और इस setting को highlight करता है तो यह shortcut तरीका इस setting को डूड़नेगा आपके mobile phone में